अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है structural classification of bones. Lecture को स्टार्ट करने से पहले मैं बताती चलूँ कि आप मेरे channel daily dose of education को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके और वीडियोस को सेलेक्ट करें ताकि आपको नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमने अपने प्रीवियस टॉपिक में बोन का एक जनरल एनाटॉमी या स्ट्रक्चर जो है डिस्कस किया था। आज हम बोन की क्लासिफिकेशन देखेंगे on the basis of their structure. Structure के बेसिस में हम क्लासीफाई करते हैं बोन्स बोन्स को टू टाइप्स में, और वो टाइप्स हमारे पास हैं, अगर हम नेमली देखें कंपैक्ट बोन, आप फेमिलियर हैं इन नेम्स के साथ, और सेकंड है हमारे पास स्पॉन्जी बोन। ये हमारे पास टाइप्स हैं बोन्स की जिनको हमने क्लासिफाई किया है on the basis of their structure. हम अब इनका स्ट्रक्चर देखेंगे कि आखिर क्यों हमने इनको क्लासिफाई किया है इनके स्ट्रक्चर की बेसिस पे। कंपैक्ट बोन का दूसरा जो नेम है वो है हेवर्सियन या हेवर्शियन बोन। स्पॉन्जी बोन को कैंसीलियस बोन्स कहा जाता है, इसका सेकंड नेम है कैंसीलियस बोन। कंपैक्ट बोन को अगर हम देखें तो इसके स्ट्रक्चर को हम डिस्कस करेंगे। कंपैक्ट बोन का जो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है, स्मॉलेस्ट रिपीटिंग यूनिट, जो कि ऑर्गेनाइज होकर एक कॉम्पैक्ट बोन बनाता है, उसका नाम है हमारे पास ओस्टियोन। ये इसका स्मॉल और सिंगल रिपीटिंग यूनिट है। हमें किसी भी एक लार्ज स्ट्रक्चर का एक स्मॉलेस्ट यूनिट पता होना चाहिए, तो ओस्टियोन उसका सिंपल और स्मॉल रिपीटिंग यूनिट है जिसकी रिपीट होने से, जिसमें रेपिटेशन आती है और हमारे पास कॉम्पैक्ट बोन का स्ट्रक्चर अल्टीमेटली हमें मिल जाता है। तो कॉम्पैक्ट बोन की अगर हम बात करें, इसके स्ट्रक्चर को हम हेवर्शियन जो है बोन क्यों कह रहे हैं, इसके सेकंड नेम पे भी हम बात करेंगे। हेवर्शियन बोन को इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन ओस्टियोन्स में, फॉर एग्जांपल अगर ये हमारे पास एक बोन का एक मैं स्ट्रक्चर लेती हूँ और उसे क्रॉस सेक्शनली मैं काटती हूँ, यानी ये बोन है, इसको मैंने क्रॉस सेक्शनल वे में इसको व्यू किया तो मुझे यहाँ पर इस तरह का जो स्ट्रक्चर नज़र आएगा, कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर और से नेटवर्क यहाँ बना हुआ है। इसे हम कहेंगे कि ये हमारे पास ओस्टियोन्स हैं ऑफ कॉम्पैक्ट बोन्स। अब इन ओस्टियोन में से अगर हम एक सिंगल ओस्टियोन को यहाँ पर इनलार्ज करें तो एक सिलेंड्रिकल शेप्ड ऑस्टियन हमें कुछ इस तरह से नज़र आता है। इस सिलेंड्रिकल शेप ऑस्टियन में अगर हम मज़ीद अल्ट्रा मैग्निफिकेशन के थ्रू देखें तो कुछ रिंग रिंग लाइक स्ट्रक्चर जो हैं ये सर्कुलर कॉन्फ़िगरेशन में अरेंज्ड हुए हुए हमें इस लेवल पर नज़र आते हैं। और इन रिंग स्ट्रक्चर्स को जो कि एक सर्कुलर कॉन्फ़िगरेशन में वेल अरेंज्ड हैं एक दूसरे के साथ, उन्हें हम कहते हैं लेमेलाई या हम कहते हैं इन्हें हेवर्शियन लेमेलाई। और ये सारे जो हैं ऑस्टियोन्स में लेमिलाई प्रेजेंट होते हैं और यानी एक सिंपल रिपीटिंग यूनिट के अंदर लेमिलाई प्रेजेंट होते हैं, उनके रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स तो इसको हम कहते हैं हेवर्शियन बोन, कंपैक्ट बोन को, क्योंकि उसमें ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। इसके मिड में हमारे पास केनाल प्रेजेंट होता है जिसे हम हेवर्शियन केनाल बोलते हैं, जिसमें से ब्लड पास कर रहा होता है, आर्टरीज एंड वेन्स जो हैं, जो कि हमारे पास बोन्स को ब्लड सप्लाई कर रही होती हैं, न्यूट्रिएंट्स जो बोन को रिक्वायर्ड होती हैं उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल कर रही होती हैं। तो ये हमारे पास एक कम्पैक्ट बोन का एक जनरल स्ट्रक्चर या जनरल एनाटॉमी थी, जिसको मैंने इसलिए एक्सप्लेन किया ताकि हमें पता लग जाए कि हेवर्शियन बोन हमने इसे सेकेंडली क्यों कहा है। फिर हम देखें कि जो लेमिलाई है इसको हम देख लेते हैं कि ये कंटेन करते हैं कोलेजन फाइबर्स। कोलेजन फाइबर्स जो हैं इनमें पाए जाते हैं, ये बात आपने याद रखनी है। और ये लेमिलाई प्रेजेंट होते हैं कैल्सिफाइड मटेरियल में लाई कर रहे होते हैं, कैल्सिफाइड मटेरियल में लाई कर रहे होते हैं, यानी एक मैट्रिक्स जो है वो प्रेजेंट होता है इनमें, जिनके अंदर लेमिलाई प्रेजेंट होते हैं। अब मैट्रिक्स क्या है? जब कोलेजन फाइबर्स और कैल्शियम फॉस्फेट को हम कलेक्टिवली डिस्कस करें करते हैं तो हम उसे कहते हैं एक मैट्रिक्स बन जाता है, और इस मैट्रिक्स के अंदर लेमिलाई प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए बुक में लाइन लिखी है the lamellae consist of collagen fibres, तो वो इसी चीज़ को एक्सप्लेन कर रही है। फिर हम बात करें कि जो लेमिलाई हैं, ये हमने देखा एक रिंग स्ट्रक्चर है जो कि एक दूसरे के साथ जो है वो लाई कर रहा है एक मैट्रिक्स में जिसमें कोलेजन फाइबर्स प्रेजेंट हैं। अब हमारे पास जो लेमिलाई हैं एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, किस तरह से एक स्ट्रक्चर से एक लेमिलाई दूसरे लेमिलाई के साथ कनेक्टेड है, जिसको हम कैनेक्यूली कहते हैं, कैनेक्यूलाई कहते हैं। ये हमारे पास स्ट्रक्चर है उसका। और लेमिलाई के अंदर हमारे पास जो है ओस्टियोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं, ये मैच्योर्ड बोन सेल्स हैं। ओस्टियोसाइट्स हमारे पास इस लेवल पर प्रेजेंट होते हैं। These are the mature bone cells जो कि बोन सेल्स को बनाते हैं।
ये बोन सेल्स हैं हमारे पास ओस्टियोसाइट जो कि इस लेवल पर प्रेजेंट होते हैं। ओस्टियोब्लास्ट और ओस्टियो ओस्टियोसाइट में फ़र्क क्या है? ओस्टियोब्लास्ट जो एक ऐसा बोन सेल है जिसमें से कोलेजन फाइबर्स अगर रिमूव हो जाएं तो वो ओस्टियोसाइट बन जाएगा, जिसे हम मैच्योर बोन सेल अल्टीमेटली कहेंगे। अब हम देखेंगे कॉम्पैक्ट बोन कहाँ कहाँ पर बॉडी में मौजूद होती हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास ये प्रेजेंट होती हैं शेफ्ट ऑफ लॉन्ग बोन में। हमने जो बोन का स्ट्रक्चर बनाया था, यहाँ मैं रफ सा ड्रॉ करूँ अगर, तो ये हमारे पास एंड्स थे बोन के, एक लॉन्ग बोन के, और ये जो मिड वाला स्ट्रक्चर था, जो डायाफाइसिस था, ये रिजेंबल कर रहा था शेफ्ट ऑफ लॉन्ग बोन को। तो ये जो शेफ्ट है इसमें कॉम्पैक्ट बोन प्रेजेंट होती है, एक हार्ड स्ट्रक्चर जो कि हमारे पास लेंथ शो करता है, वो कॉम्पैक्ट बोन का बना हुआ होता है। और हमने डायग्राम में लॉन्ग बोन की कॉम्पैक्ट बोन को डिस्कस भी किया था, लेबल भी किया था। तो आज हमने उसको डिटेल वाइज डिस्कस किया कि compact bone shaft of bone में हम क्यों डिस्कस करते हैं। अब हम नेक्स्ट चीज़ डिस्कस करते हैं, that is spongy bone, जो कि हमारे पास फ्लेक्सिबल है as compare to compact bone as the name indicate, और इसे हम कैंसिलियस बोन भी कहते हैं। स्पॉन्जी बोन जो है हमारे पास, इसमें रेड बोन मैरो जो है वो प्रेजेंट होता है, और इसको अब हम डिस्कस करते हैं कि कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट होता है। स्पॉन्जी बोन की अगर हम मज़ीद बात करें तो इसमें लैमिलाई जो हैं वो फ्लैट अरेंज्ड होते हैं, जो कि हमने स्ट्रक्चर देखा था लैमेलाई, ये फ्लैट जो हैं अरेंज होते हैं in case of spongy bone, और यहाँ पर हैवर्शियन सिस्टम प्रेजेंट नहीं होता। अगर प्रेजेंट होता तो हम इसे भी हैवर्शियन बोन कह सकते थे। सेकेंडली अगर हम इसको डायग्रामेटिकली देखें तो अगर हमने स्पॉन्जी बोन को एंड्स ऑफ लॉन्ग बोन्स में डिस्कस किया था, ये लॉन्ग बोन्स की एंड में प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि सिर्फ मैं एंड बना रही हूँ एक बोन का, तो यहाँ पर एक जो प्रेजेंट होता है नेटवर्क वो हमारे पास एंड ऑफ लॉन्ग बोन में होता है, वो स्पॉन्जी बोन का होता है। यहाँ पर मैंने कल आपको डायग्रामेटिकली सही ड्रॉ करके दिखाया था, ये रफ डायग्राम है। यहाँ ये हमारे पास स्पॉन्जी बोन का स्ट्रक्चर है और यहाँ पर ही हमने डिस्कस किया था कि रेड बोन मैरो प्रेजेंट होता है। तो ये हमारे पास एंड ऑफ लॉन्ग बोन है। उसके साथ साथ डायपोल ऑफ स्कल में भी स्पॉन्जी बोन प्रेजेंट होता है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने क्लासिफिकेशन देखी बोन्स की on the basis of their structure. I hope आपको आज के लेक्चर की समझ आई होगी। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में ज़रूर पूछें। मैं फिर बताती चलूँ कि आप मेरे channel daily dose of education को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल वीडियोस को सिलेक्ट करें ताकि आपको नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।